नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। SUPERTET और LEKHPAL 2022 के लिए जीके जीएस के प्रश्नों की प्रैक्टिस हम आपको करा रहे हैं। तो सेट नंबर 10 आज हम देखेंगे और इससे पहले इसी सेट 10 के हिंदी के प्रश्न देखे थे, साइड में आई बटन पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे प्रश्न। सबसे पहला प्रश्न कि भारतीय स्वाधीनता विधेयक, इसको राजकीय स्वीकृति कब जो है वो प्रदान की गई थी? 18 जुलाई 1947, 19 जुलाई 1947, 20 जुलाई 1947 या 21 जुलाई 1947। तो बताइए कौन सा इनमें से सही होगा। भारतीय स्वाधीनता विधेयक को राजकीय स्वीकृति कब जो है वो दी गई? आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन 18 जुलाई 1947 जो है वो सही होगा। जो माउंटबेटन योजना थी ना, उसके आधार पर ही, कौन सी योजना? माउंटबेटन योजना। माउंटबेटन योजना के आधार पर ही जो ब्रिटिश संसद थे उसने 18 जुलाई 1947 को भारतीय स्वतंत्रता जो अधिनियम था 1947 का पूरा नाम है, इसको पारित किया था। और ये जो है पंद्रह अप्रैल नहीं पंद्रह अगस्त 1947 को भारत का विभाजन हुआ था, वो इसी उपबंध के द्वारा जो है वो हुआ था। तो आपको सन जो है वो याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, इनमें से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन को महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा जो है वो माना है? एस सी बोस, पट्टाभि सीतारमैया, सरदार वल्लभ भाई पटेल या सरदार किशन सिंह। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो आंसर आपका यहाँ पर पहला ही यहाँ पर एस सी बोस जो है वो सही होगा। एस सी बोस जो है इन्होंने ही जो है जो कराची अधिवेशन था, इसका समय भी ध्यान रखिएगा 1931 का, इसमें ही महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा जो है वो माना है। समय का आपका 1931 का जो है वो था। अगला, इनमें से किसने 1947 के कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव के पारित होने को राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में जो है वो लिया? डॉक्टर किचलू, पुरुषोत्तम दास टंडन, जवाहरलाल नेहरू या फिर जी बी पंत। बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। किसने जो है 1947 के कांग्रेस कमेटी की बैठक के द्वारा विभाजन के प्रस्ताव के पारित होने को राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में लिया? तो आंसर की बात करते हैं इनमें से, तो आपका डॉक्टर किचलू जो है वो, इनका नाम था सैफुद्दीन किचलू, तो ए वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही होगा। अगला है आपका कि एक तरफ जनजाति दे रखी है और एक तरफ उनसे संबंधित क्षेत्र दे रखे हैं, आपको सही मिलान करके बताना है कौन सा किससे जो है वो मैच होगा।
बीरहोर, भूटिया, टोडा और सेंटिनेलीज। देखिए टोडा जो है इसमें सबसे ज्यादा पूछी जाती है, तो बताइए कौन सा किससे मैच होगा। तो वैसे अगर आपका देखा जाए टोडा जनजाति तो आपका जो नीलगिरी पहाड़ियां हैं उनका क्षेत्र जो है इसमें देखने को मिलता है, नीलगिरी पहाड़ियां। और अगर ऑप्शन में नीलगिरी पहाड़ियां ना देखने को मिले तब आपका क्या आंसर हो जाएगा? तब आपका आंसर होगा तमिलनाडु। एरिया वही पड़ता है इसलिए तो सी वाला सेकंड वाले से मैच होगा, और सी वाला सेकंड वाले से केवल और केवल पहले वाले ऑप्शन में ही मैच है, तो आपको अन्य ऑप्शन देखने की आवश्यकता भी नहीं है। ए वाला ही यहाँ पर सही होगा, चार तीन दो एक, यानी ए वाला जो बीरहोर लिखा हुआ है ये आपकी जो जनजाति है वो झारखंड की है, भूटिया जो जनजाति है वो आपकी सिक्किम की है, और सेंटिनेलीज जनजाति अंडमान निकोबार द्वीप समूह की है, जिसमें टोडा जरूर ध्यान रखिएगा, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया। तो ए वाला यहाँ पर आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, इनमें से कौन सही सुमेलित जो है वो नहीं है। Bhagat Singh the Indian sociologist, Sachindra Nath Sanyal Bandi Jeevan, Lala Ram Saran Das the Dreamland, Bhagwati Charan Vohra the philosophy of Bam. कौन सा यहाँ पर जो है वो गलत है, सही नहीं है। नाम से पढ़ने से आपको समझ में आ रहा है कि ये जो सामने इनके लिखी हुई हैं ये सब पुस्तकें जो है वो यहाँ पर दे रखी हैं और आपको बताना है कि कौन सी पुस्तक किससे संबंधित नहीं है। आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो द इंडियन सोशियोलॉजिस्ट जो ये पुस्तक है ये आपकी पुस्तक श्याम जी कृष्ण वर्मा की है, भगत सिंह की नहीं है। किसकी है? श्याम जी कृष्ण वर्मा, श्याम जी कृष्ण वर्मा। तो आंसर आपका ए वाला इसलिए सही होगा। और सन भी आप चाहें तो याद रख सकते हैं, 1905 का जो है वो सन था। तो श्याम जी कृष्ण वर्मा की है। और भगत सिंह अगर इससे संबंधित नहीं है तो भगत सिंह की जो है वो कौन सी पुस्तक है? तो भगत सिंह की पुस्तक का नाम है Y I am N atheist, ये जो है इन्होंने पुस्तक जो है वो लिखी है। अगला देखते हैं, कथन दे रखा है, कारण दे रखा है। कथन कह रहा है भारत के पश्चिमी घाट की नदियां डेल्टा का निर्माण करती हैं, और कारण दे रखा है क्योंकि वे छोटे प्रवाह क्षेत्रों और अपेक्षाकृत जो कठोर चट्टान है उन पर प्रवाहित होती हैं। तो आपको बताना है कि ए और आर दोनों ही सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। ए और आर दोनों सही हैं परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। ए सही है, आर गलत है, ए गलत है, आर सही है। कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा? तो आपको बताना है कौन सा सही होगा। चलिए आंसर की बात करते हैं। तो भारत के जो पश्चिमी घाट की नदियां हैं वो डेल्टा का निर्माण करती हैं, बिल्कुल आपका सही है। डेल्टा का निर्माण करने वाली जो नदियां हैं उनके नाम भी पूछे जाते हैं और जो कारण दिया गया है वो भी बिल्कुल सही है, क्योंकि वे छोटे जो प्रवाह क्षेत्र हैं अपेक्षाकृत कठोर चट्टानों पर ही प्रवाहित होती हैं। आंसर यहाँ पर ए और आर दोनों सही हैं और जो सही व्याख्या कर रहा है वो भी आपका सही है, यानी ए वाला आंसर यहाँ पर जो है आपका सही हो जाएगा। और कौन सी नदियां इसमें प्रमुख है? तो नर्मदा और ताप्ती का नाम आप याद रख सकते हैं, क्योंकि अधिकतर प्रश्न नर्मदा और ताप्ती से ही जो है वो पूछे भी जाते हैं, नर्मदा और ताप्ती।
अगला देखते हैं आपका, सुमेलित करना है आपको, एक तरफ वन्य जीव पार्क और वन्य जीव अभ्यारण्य दे रखे हैं और एक तरफ उनसे संबंधित राज्य दे रखे हैं, और आपको बताना है इन चारों में से कौन सा किससे मैच होगा। तो डाचीगाम वन्य जीव अभ्यारण्य, डोज लिखा है, वैसे कहीं डाची लिखा रहता है, केवलादेव घाना पक्षी अभ्यारण्य, कान्हा राष्ट्रीय पार्क, पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य, मध्य प्रदेश, राजस्थान, केरल, जम्मू कश्मीर। बताइए किनसे कौन सा जो है वो मैच होगा। तो केवलादेव घाना पक्षी अभ्यारण्य कितनी बार मैंने आपको बताया है कि राजस्थान में, और राजस्थान के अंतर्गत भी कई बार पूछ लिया जाता है, एक बार क्वेश्चन बन चुका है इस प्रकार से। तो भरतपुर में है आपका केवलादेव घाना पक्षी अभ्यारण्य, राजस्थान के अंतर्गत भरतपुर में। कान्हा राष्ट्रीय जो पार्क है वो कहाँ आपका है, तो ये जो है वो मंडला और बालाघाट पड़ता है मध्य प्रदेश में, उसके अंतर्गत है आपका केवलादेव घाना पक्षी अभ्यारण्य। तो ये एमपी जो है आपका सही हो जाएगा। और एमपी में कहाँ, तो एमपी में आपका मंडला और बालाघाट जो है उसमें है। पेरियार जो है मैंने बताया था आप क्या करते हैं, पे करना पड़ता है, पे वर्ड से जोड़कर आप इसे याद रख सकते थे। और कहाँ पर पे करना पड़ता है, तो केरल में। तो इस प्रकार से, क्योंकि वहां पर इडुक्की भी था ना, पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य इडुक्की करके, तो इडुक्की से डुबकी आप वर्ड जोड़ सकते हैं। और बाकी केरल से आप इसे याद रखेंगे तो ये केरल से मैच हो जाएगा। और कान्हा बचा, तो कान्हा जो है आपका, तो कान्हा आपका एमपी में है, ये गोला ऊपर लग गया है। कान्हा जो है आपका कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में है। एक बार फिर से मैं लगा दे रहा हूँ यहाँ पर। और केवलादेव जो है ये आपका राजस्थान में है। डाचीगाम जो है ये आपका जम्मू कश्मीर में है। और आपका जो बचा कौन सा, पेरियार बचा, ये आपका केरल में है। ऑप्शन की बात करें इन चारों में से कौन सा सही क्रम होगा, तो आप देखेंगे ए वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर सही है, क्योंकि जो ए वाला है वो फोर्थ वाले से मैच हो रहा है, फिर बी वाला देखिए तो सेकंड वाले से मैच हो रहा है, और सी वाला देखेंगे तो फर्स्ट वाले से मैच हो रहा है, और डी वाला थर्ड वाले से, तो ए वाला यहाँ पर सही होगा। अगला देखते हैं कि विश्व में निम्नलिखित देशों का कुल रेलवे लंबाई की दृष्टि से सही अवरोही क्रम बताना, यानी कि बड़े से छोटे के क्रम में। कनाडा, जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत, इसी प्रकार आगे अलग अलग ऑप्शन जो है वो दे रखे हैं। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो किससे सही क्रम होगा, और अवरोही क्रम में बताना है, यानी कि बड़े से छोटे क्रम में। तो सबसे ज्यादा जिसका जो है वो एरिया होगा, क्षेत्रफल होगा, वो आप सबसे पहले रखेंगे। क्षेत्रफल ना कह करके लंबाई कहिए, क्योंकि क्षेत्रफल में तो आपका लंबाई और चौड़ाई दोनों आ जाती है, तो केवल लंबाई की दृष्टि से ही आपको देखना है। तो सबसे पहले आपका आएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, जो कि है ही है, बाकी तो ऑप्शन में है नहीं किसी में। तो संयुक्त राज्य अमेरिका, फिर कनाडा, फिर भारत और फिर जर्मनी, इस प्रकार से आपका क्रम चलेगा। तो डी वाला यहाँ पर आंसर जो है वो होगा। और संयुक्त राज्य अमेरिका का आप चाहें तो लंबाई याद भी रख सकते हैं, तो दो लाख दो हजार उनतालीस किलोमीटर जो है लंबाई है। भारत में आप देखेंगे तो भारत में चौंसठ हजार छः सौ चालीस किलोमीटर के आसपास है। बाकी इतना याद रखिए, बहुत डिटेल में नहीं पूछा जाता। अगला है कौन सा एक व्यस्ततम सामुद्रिक व्यापार मार्ग है? Cape of Good Hope, Panama नहर, स्वेज नहर या उत्तरी अटलांटिक? बताइए कौन सा जो है वो सही होगा। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक भी अवश्य करते रहिएगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न हम प्रैक्टिस करते रहें। जो हम प्रश्नों की प्रैक्टिस कर रहे हैं इनकी टाइमिंग जो है वो दोपहर के तीन बजे की है और जो टॉपिक वाइज हम SUPERTET के कोर्स देख रहे हैं उसकी लाइव टाइमिंग शाम के आठ बजे की है। तो आंसर की बात करते हैं, इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा? तो आपका उत्तरी अटलांटिक जो है वो सही होगा। उत्तरी अटलांटिक महासागर ये सामुद्रिक जलमार्ग जो है उसकी अगर दृष्टि से देखा जाए तो सबसे व्यस्ततम की श्रेणी में इसे रखा जाता है। अगला देखते हैं आपका International Crop Research Institute for Semi Arid Tropics, इसकी शॉर्ट फॉर्म भी लिखी हुई है, ये आपको बताना है स्थित कहाँ पर है, कोलकाता में, पटना में, भुवनेश्वर में या फिर हैदराबाद में। बताइए कौन सा सही होगा। इसको शॉर्ट फॉर्म में हम कहते हैं इक्रीसेट, इक्रीसेट इसे बोलते हैं, I C R I S A T. तो आंसर की बात करते हैं कहाँ पर इन चारों में से है, तो हैदराबाद आपका जो है वो सही होगा, ऑप्शन नंबर जो है वो डी वाला, जो कि देश में अकेला कृषि में अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान संस्थान है और कृषि फसलों में अनुसंधान और विकास का कार्य जो है वो करता है। अगला है देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय जो है वो कहाँ है? जे एम के वी जबलपुर या फिर पंतनगर या लुधियाना या बीकानेर। यही क्वेश्चन मैंने पिछले वाले वीडियो में आपसे पूछा भी था, कहा था नेक्स्ट वाले वीडियो में हम इसका आंसर जो है वो देखेंगे। तो बताइए देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय जो है वो कहाँ है? आंसर की बात करते हैं तो आपको याद रखना है पंतनगर में है, J B P A U Pantnagar. तो ये आपका सही होगा। फुल फॉर्म है इसकी गोविंद वल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय। तो आप फुल फॉर्म भी जो है इसकी याद रख सकते हैं, गोविंद वल्लभ याद रखेंगे उतना काफी होगा। अगला है आपका इनमें से कौन सा एक देश दलहनी फसलों का मुख्य उत्पादक और उपभोक्ता है? यूएसए, चीन, इंग्लैंड, भारत। बताइए कौन सा सही होगा। तो जब बात होती है उत्पादक और उपभोक्ता दोनों श्रेणी में दलहनी फसलों के संदर्भ में, तो आपका नंबर आता है भारत का, डी वाला आपका जो है वो सही होगा। और विभिन्न जो दलहनी फसलें हैं उसमें आती कौन-कौन सी फसलें हैं, जैसे कि आपका अरहर हो गया, जैसे कि आपका चना हो गया, जैसे कि आपका मटर हो गया, मसूर हो गया, मूंग हो गया, उड़द हो गया, लोबिया हो गया, ये सभी किसमें आती हैं? दलहनी फसलों में आती हैं। तो ये आपका यहाँ पर भारत जो है वो सही होगा। इसके बाद किसका नंबर आता है, यानी कि भारत तो अगर पहले नंबर पे आ गया तो इसके बाद जो नंबर आता है वो चाइना का आता है। तो चाइना जो है इसके बाद आप अगर ऑप्शन में भारत ना हो तो आप फर्स्ट नंबर पे प्रायोरिटी चाइना को भी दे सकते हैं। अगला है राष्ट्रीय बागवानी परिषद बोर्ड की स्थापना जो है वो हुई थी, कब हुई थी? 1976, 1987, 1984 या फिर 2002। तो बताइए कौन सा जो है वो सही होगा। और ये जो स्थापना हुई थी वो गुड़गांव हरियाणा में जो है वो हुई थी, वो भी आपको याद रखना है।
गुड़गांव हरियाणा में जो है वो स्थापना हुई थी। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से कि हुई कब थी, तो वर्ष 1984 में जो है वो हुई थी। सी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो बिल्कुल सही होगा। अगला देखते हैं, भारत का कौन सा प्रदेश है जिसमें सोयाबीन की खेती का सबसे ज्यादा क्षेत्रफल जो है वो देखने को मिलता है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। सोयाबीन की खेती का सर्वाधिक क्षेत्रफल किस राज्य में देखने को मिलता है? और ये साल दर साल बदलता भी रहता है। तो आंसर यहाँ पर मध्य प्रदेश जो है वो सही होगा। सबसे पहले नंबर पर मध्य प्रदेश का नाम आता है और इसके बाद जो है वो महाराष्ट्र का नाम जो है वो आता है। तो यहाँ पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका मध्य प्रदेश जो है वो सही हो जाएगा। सोयाबीन जो है ये आपका प्रोटीन के लिए बहुत फेमस होता है, इनकी अधिक मात्रा में देखने को मिलती है, तो आपका ए वाला सही होगा। अगला है, इनमें से किस एक राज्य में संकर धान की खेती के अंतर्गत सर्वाधिक जो है वो क्षेत्रफल है? बिहार, कर्नाटक, पंजाब, उत्तर प्रदेश। बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। संकर धान जो है उसके बड़े पैमाने पर जो खेती हो रही है वो इन चारों में से बिहार जो है आपका सही होगा। बिहार राज्य में सबसे ज्यादा बड़े मात्रा में हो रही है। इसके बाद नंबर आता है पूर्वी उत्तर प्रदेश का। उत्तर प्रदेश नहीं केवल आप कहेंगे, जो पूर्वी उत्तर प्रदेश है इसके बाद जो है वो नंबर आता है। अगला देखते हैं आपका किसान दिवस कब मनाया जाता है? बताइए। 23 अगस्त, 23 अक्टूबर, 23 दिसंबर, 23 फरवरी। कौन सा सही होगा? किसान दिवस मनाया जाता है। आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर 23 दिसंबर जो है वो सही होगा, सी वाला आपका ऑप्शन। तो सर्दी का आप देखते हैं ठंडी दिसंबर माह में काफ़ी पड़ती है, उससे थोड़ा सा याद रख सकते हैं कि किसान जो है उनका दिमाग ठंडा रहता है थोड़ा सा जोड़ने के लिए, और किसानों के प्रति अपना सम्मान व्यक्त करने के लिए जो है ये 23 दिसंबर को जो है वो राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में जो है वो मनाया जाता है। अगला देखते हैं आपका। अच्छा, एक चीज और आपके दिमाग में आएगी कि जो किसान दिवस है वो किनके नाम पर बनाया जाता है, यानी 23 दिसंबर को ही मनाने का क्या कारण है? तो किसान दिवस भारत के जो पूर्व प्रधानमंत्री रहे थे और किसानों के मसीहा रहे थे, जिनका नाम था चौधरी चरण सिंह। नाम आपने अवश्य सुना होगा, चौधरी चरण सिंह। ये जो है वो पहले रह चुके हैं प्रधानमंत्री भारत के। चौधरी चरण सिंह जो है इन्हों जो 23 दिसंबर है इसको जयंती होती है इनकी। भारत के जो पूर्व प्रधानमंत्री और किसानों के मसीहा थे, इनकी जयंती होती थी 23 दिसंबर को। तो उसी के कारण ही जो है वो 23 दिसंबर को किसान दिवस जो है वो मनाया जाता है। अगला देखते हैं, नाबार्ड जो है वो अस्तित्व में जो है वो कब आया? 1979, 1980, 1981 या 1982? बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा।
नाबार्ड की फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। नाबार्ड की फुल फॉर्म होती है आपकी National Bank for Agriculture and Rural Development, ये फुल फॉर्म होती है नाबार्ड की। ग्रामीण जो बैंक होती है उसके तौर पर काम करती है। हेडक्वार्टर जो है इसका कहाँ पर है, तो मुंबई में जो है हेडक्वार्टर है। और इन चारों में से अगर अस्तित्व की बात करें तो 1981 में जो है इसका गठन हुआ था। और कहीं-कहीं सन यही 1981 ना कहकर 1982 ही रखिए, क्योंकि अधिकतर जगह 1982 ही देखने को मिलता है, क्योंकि बात वहां पर चली थी पर अस्तित्व में 1982 में ही आया था। ये 1982 की तारीख आप याद रख सकते हैं, तो 12 जुलाई 1982 में इसका गठन हुआ था और हेडक्वार्टर मुंबई में है। Full form National Bank for Agriculture and Rural Development. और इसी की जो फुल फॉर्म हिंदी में क्या होती है, तो वो आपकी होती है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। अगला देखते हैं कि आम की जो प्रजातियां हैं उनमें से कौन नियमित फसल वाली प्रजाति जो है वो है? चौसा, लंगड़ा, दशहरी, एक या इनमें से कोई नहीं। तो आम जानते हैं फलों का राजा कहा जाता है, तो इसकी कौन सी प्रजाति है जो एक नियमित फसल वाली प्रजाति है, तो आपको देखने को नॉर्मली मिल जाती है। आंसर की बात करते हैं तो आप कहते हैं ना कि दशहरी आम आ रहे हैं, तो बस सी वाला आपका ऑप्शन जो है वो सही होगा, क्योंकि प्रतिवर्ष आप कहेंगे फल भी देता है। और जो एक और प्रजाति है जिसका नाम है अल्फांसो, शायद आपने नाम सुना हो अल्फांसो का, अल्फांसो ये भी जो है आपकी नियमित प्रजाति में ही जो है वो आती है। अगला देखते हैं कि मुख्य बैंक जो 14 हैं उनका राष्ट्रीयकरण जो है वो कब हुआ? 1968, 69, 70 या 71? बताइए कौन सा जो है वो सही होगा। बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? आंसर की बात करते हैं तो इन चारों में से आपका 1969 जो है वो सही होगा। 19 जुलाई 1969 की जो है वो तारीख थी। इसमें देश के 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण जो है वो किया गया था और 50 करोड़ रुपए से ज़्यादा की जो पूंजी वाले निजी बैंक थे उनका जो प्रधानमंत्री उस समय इंदिरा गांधी थी उन्होंने राष्ट्रीयकरण जो है वो कर दिया था। अगला देखते हैं आपका सूची दे रखी है एक तरफ फसल की और एक तरफ जो है वो बीमारी दे रखी है। आपको बताना है कि कौन सा जो फसल है उसमें कौन सी बीमारी जो है वो लगती है। गन्ना, धान, अरहर, आलू, झुलसा, रेड रॉट, खैरा या फिर उक्ता। बताइए कौन सा सही होगा। यहाँ पर सबसे पहले अगर बात करें आलू में कौन सा रोग लगता है, तो आलू में झुलसा रोग लगता है, जिसको हम लेट ब्लाइट भी जो है वो कहते हैं। तो आलू में का हो जाएगा झुलसा रोग। डी का फर्स्ट में अगर देखेंगे तो आपका यहाँ पर दो ऐसे ऑप्शन है, एक बी वाला है और एक डी वाला है, तो इन दोनों में से कोई आंसर जो है आपका होगा।
गन्ना की बात करते हैं तो गन्ना में आपका रेड रॉट लगता है रोग, तो ये जो है वो आपका सेकंड वाले से मैच हो जाएगा। तो देखिए ए का सेकंड जो है वो केवल बी वाले में है, तो आंसर आपका सेकंड वाला यहाँ पर जो है वो बी वाला सही होगा। बी का थर्ड की बात करें यानी कि धान का बात करें तो ये जो है वो खैरा जो है इसमें ये वाला लगता है, तो ये खैरा वाले से मैच हो जाएगा। और अरहर आपका बच गया तो ये आपका जो है वो उक्ता इससे जो है वो मैच हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका जो है वो आंसर दो तीन चार एक वाला जो है वो सही होगा। अगला देखते हैं आपका कि एक ही ताप एवं दाब पर समान आयतन वाले गैसों में अणुओं की संख्या समान होती है, ये नियम किसने दिया था या इस नियम को किस नाम से जानते हैं? बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम, गलुसॉक का आयतन संबंधी नियम या एवोगाद्रो की परिकल्पना का नियम। बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका ऑप्शन ये एवोगाद्रो नंबर आपने सुना होगा, एवोगाद्रो का जो नियम है उसी के नाम से जो है इसे जाना जाता है, एवोगाद्रो की परिकल्पना का नियम। अगला देखते हैं आपका कि बायोगैस का मुख्य अवयव क्या है? ईंधन, अमोनिया, मीथेन या फिर एथिलीन। तो बताइए कौन सा सही होगा बायोगैस का मुख्य अवयव। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर मीथेन गैस जो है प्रमुख अवयव के रूप में जो है वो जानी जाती है बायोगैस में, तो बस सी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो हो जाएगा। अगला आपका है इनमें से क्या ऑक्सी एसिड जो है वो नहीं बनाता है? फ्लोरीन, सल्फर, क्लोरीन, नाइट्रोजन। बताइए कौन सा इनमें से होगा, कौन ऑक्सी एसिड जो है इसमें से नहीं बनाता है इन चारों में से। आंसर की बात करते हैं तो फ्लोरीन जो है आपका लिखा हुआ है ऑप्शन, ये आपका सही होगा। अगला आपका है तालाब और कुओं में निम्नलिखित में से क्या डालने से मच्छरों को नियंत्रित करने में सहायता मिलती है? गैम्बू, सिया फिश या फिर घोंगा या फिर केकड़ा या फिर डॉग फिश, कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा? आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर गैम्बूसिया फिश जो है ये आपका जो है वो सही होगा। तालाब और कुओं में ये आप देखते हैं मछली डालने से जो मच्छर होते हैं वो आपके नहीं पनपते हैं, क्योंकि ये जो मछली होती है जो मच्छर के लार्वा होते हैं ना उसको खाती है, तो वो मच्छर बनी पनप ही नहीं पाते हैं। अगला देखते हैं और करंट अफेयर से रिलेटेड है कि 13 जनवरी 2022 को केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने सत्रहवीं भारत वन रिपोर्ट वन स्थिति रिपोर्ट 2021 जो है वो जारी की है। तो इससे संबंधित कुछ कथन दे रखे हैं, आपको बताना है इन कथनों में कि इसके अनुसार देश में कुल वन और वृक्षारोपण जो है वो आठ लाख नौ हजार पाँच सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर है, जो कि देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का चौबीस दशमलव छह दो परसेंट है। दूसरा कह रहा है देश में कुल वनावरण जो है वो सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी जो है वर्ग किलोमीटर है, जो कि कुल भौगोलिक क्षेत्र का इक्कीस दशमलव सात एक परसेंट है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण वाला राज्य मध्य प्रदेश है। आपको बताना है इनमें से कथन जो दे रखे हैं वो सही कौन कौन से हैं।
केवल पहला, दूसरा तीसरा, पहला तीसरा या फिर सभी जो है वो सही है। कोई इस प्रकार की रिपोर्ट आती है तो उसके बारे में आपको जो मेन मेन पॉइंट है वो जो है वो पता होना चाहिए। तो आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपके जितने भी आंकड़े दे रखे हैं सभी सही हैं, यानी आंसर आपका उपर्युक्त सभी है। यहाँ पर आपको याद रखना है सबसे पहले ये परसेंटेज, कई बार ये देख पूछ लिया जाता है। और दूसरी चीज आपको याद रखना है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वन आवरण वाला जो राज्य है वो आपका मध्य प्रदेश है। 13 जनवरी 2022 को रिपोर्ट जारी की गई थी। वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री हैं जिनका नाम है भूपेंद्र यादव। ये वाह है आपका भूपेंद्र यादव। इनके द्वारा 17वीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट जारी की गई थी। तो सबसे लेटेस्ट कौन से नंबर की है, तो 17वीं है, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। और वन आवरण में वृद्धि दिखाने वाले में शीर्ष पहले नंबर पे कौन आता है, तो आंध्र प्रदेश का नंबर आता है। वृद्धि की अगर बात करें, जैसे पहले आपका कुछ आंकड़ा रहा हो और इस बार आपने जो आंकड़ा दिया तो उसके अकॉर्डिंग आंध्र प्रदेश सबसे ज्यादा वृद्धि जो है करने वाला उसमें आता है। मध्य प्रदेश जो है ये सर्वाधिक क्षेत्रफल की दृष्टि से पहले नंबर पे आता है और सर्वाधिक वन आवरण अगर परसेंटेज की बात करें तब आपका नंबर जो है वो मिजोरम में जो है वो आता है। अगर आपसे कहा जाए कि सर्वाधिक वन आवरण प्रतिशत वाले राज्य में प्रथम नंबर पे किसका नाम है, तो मिजोरम का है। बाकी और भी रैंकिंग है 2 3 4 5, पर मैं आपको केवल जो मेन मेन है वही जो है यहाँ पर बता रहा हूँ ताकि वही आप याद रखें। और अगर यूपी में बात करें, पेपर होगा तो उत्तर प्रदेश में कितना कुल वन आवरण है, तो 6.15% जो है वो है। चलिए देखते हैं हमारा अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न। इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे। प्रश्न 1 फरवरी 2022 को केंद्रीय वित्त मंत्री, वित्त एवं कॉर्पोरेट कार्य मंत्री जो निर्मला सीतारमण ने बजट पेश किया 2022-23 का, इसके अनुसार अगले 3 साल के दौरान कितने वंदे भारत रेलगाड़ी का निर्माण जो है वो होगा? 200, 300, 400 या फिर 500? बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। बजट से हम थोड़े-थोड़े प्रश्नों को भी शामिल कर रहे हैं ताकि साथ-साथ में चीजें आप बजट की भी जो है वो याद करते हुए चलें। तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो अगले 3 साल के लिए टोटल 400 वंदे भारत रेलगाड़ी जो है उसके निर्माण को लेकर के जो है वो इसमें लक्ष्य जो है वो रखे गए हैं। देखते हैं आप वो प्रश्न, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक नए प्रश्न पूछते हैं, साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी अवश्य जुड़ जाइएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी अवश्य करते रहिएगा। प्रश्न आपका है कि 0 डिग्री सेल्सियस को फॉरेनहाइट में आपको बदलना है तो कितना होगा बदलने पर मान? 32 डिग्री फॉरेनहाइट, 64 डिग्री फॉरेनहाइट, 0 डिग्री फॉरेनहाइट या फिर 37 डिग्री फॉरेनहाइट। इनमें से अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा। लाइव टाइमिंग दोपहर के 3 बजे, शाम के 8 बजे, तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं, प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज के में इतने ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।